Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, आज मैं आड़ू के पौधे के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे रही हूँ। उसका वीडियो मैंने शेयर किया हुआ है कि कैसे इसे गमले में लगाया जाता है, कैसे मिट्टी प्रिपेयर की जाती है, सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की है। बट आज इसमें देखिए, पिछले साल भी फ्लावरिंग हुई थी, बट इसका तो पहला ही साल था तो फ्लावरिंग कम हुई थी। इस बार काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग फ्लावरिंग हो रही है। तो देखिए, गमले में आप लगाना चाहते हैं, मैं दिल्ली में रहती हूँ, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैं दिल्ली में कहाँ रहती हूँ। मैं दिल्ली में जो है द्वारका है वहाँ रहती हूँ, यानी कि दिल्ली का एनवायरनमेंट आप जानते हैं फोर्टी सिक्स फोर्टी सेवन तक टेम्परेचर चला जाता है, तो वहाँ पर भी ये सर्वाइव करेगा। तो देखिए, सबसे पहले तो ये है कि आप जो भी कोई फ्रूट प्लांट लगाएं अपने एरिया के अकॉर्डिंग लगाएं, यानी कि आपके एरिया में कौन सी अच्छी स्पीशीज चल सकती है। जो लोग निचले, यानी कि हम हिमाचल से नीचे की तरफ आएंगे, यानी कि हरियाणा है, राजस्थान है, दिल्ली है, इन यूपी है, इन इलाकों की बात करें तो यहाँ पर भी आड़ू बहुत अच्छे से गमले में लग सकता है। और आज इसकी फ्लावरिंग हुई तो मैंने कैसे इसे प्रिपेयर किया है वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। किसी भी फ्रूट प्लांट से रिलेटेड अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ज़रूर मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करूँ। फ्रेंड्स, अगर गमले में हम लोग लगाना चाहते हैं, यानी कि कोई भी आड़ू का पौधा, तो उसके लिए हमें गर्म इलाकों के हिसाब से स्पीशीज़ लेनी पड़ेगी। यानी कि या तो आप शान पंजाब लगाएं या प्रभात लगाएं, यानी कि किसी भी नर्सरी से आप अगर आप खरीद रहे हैं, ऑनलाइन नर्सरी से शॉपिंग करते हैं, किसी नर्सरी में जाकर लेकर आते हैं, तो ये स्पीशीज़ लगाएं तो आपके यहाँ पर फ्लावरिंग होगी, फ्रूटिंग होगी और बहुत जल्दी फ्रूटिंग पर आता है ये पौधा भी। एक से डेढ़ साल में ही ये आपके आप लगाएंगे, बट पौधा आपका ग्राफ्टेड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप किसी भी बीज वाला पौधा लगाएंगे आप सोचेंगे उस पर फ्रूटिंग हो जाए, तो ऐसा नहीं है। आप ग्राफ्टेड पौधा लगाइए, उसमें बहुत अच्छे से फ्रूट लगेंगे। मैंने इसे किस तरीके से प्रिपेयर किया वो मैं आपको वो भी शेयर करूंगी। और साथ ही साथ इस प्लांट को थोड़ी सी मॉइस्चर पसंद है, यानी कि इसकी मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए। और जब भी कोई ग्राफ्टेड पौधा आप लगा रहे हैं, ग्राफ्टिंग जो एरिया होता है, देखिए जैसे कि ये इसका ग्राफ्टिंग एरिया है, इसके नीचे से कोई ब्रांच कभी भी मत निकलने दीजिए। किसी ने मुझसे पूछा भी था कि ऐसा क्यों है। देखिए, अगर हम नीचे वाला प्लांट होता है, जो बीजू होता है या जो भी पुराना पौधा होता है, यानी कि हमारा ऊपर से ग्राफ्ट होता है, तो इसलिए वो पौधा आपका डैमेज होगा, सारी एनर्जी वहाँ चली जाएगी और उस पर कभी भी फ्रूट नहीं लगते हैं। तो इसलिए जो भी ग्राफ्टेड, मैं काफ़ी सारे जब भी डालती हूँ शॉर्ट वीडियोज़ में भी इस तरीके की इन्फॉर्मेशन डाल दूँगी। तो देखिए, आज मैं इसके आपको फ्लावर्स दिखाती हूँ। इसके फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत होते हैं, ये देखिए। और ये देखिए, काफ़ी सारे इस बार अच्छी फ्लावरिंग हुई है मेरे यहाँ पर। और ये देखिए यहाँ पर भी है और इस तरीके से यहाँ भी। और देखिए अभी भी काफ़ी सारी इसमें बर्ड्स बनी हुई हैं और उनमें भी फ्लावरिंग हो रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, थोड़े से मेरे प्लांट्स बहुत पास पास हैं, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पाती हूँ, थोड़ा प्रॉपर दिक्कत होती है। ये मेरे इसके बगल में वो लगा हुआ है, ये देखिए नागपुरी ऑरेंज है, काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, इस पर भी कभी हम डिस्कस करेंगे। तो ये जो देखिए इसमें जो फ्लावरिंग इतने अच्छे से हो रही है, इसका एक ही रीज़न है, मैंने इसे बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया, यानी कि इसकी मिट्टी है ना, उसकी थोड़ी सी आप गुड़ाई करिए, यानी कि रूट फिलिंग का थोड़ा सा आपको काम करना पड़ेगा। उसकी आप गुड़ाई करिए, उस मिट्टी को बाहर निकालिए, यानी कि दो से तीन इंच की मिट्टी बाहर निकाल दीजिए। देखिए मैंने जो इसमें फर्टिलाइजर दिए थे वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने इसके अंदर जो डाला था गोबर की खाद डाली है, या आप चाहें तो वर्मी कंपोस्ट डाल दीजिए। देखिए मेरा पौधा बहुत ज़्यादा पुराना भी नहीं है, बट मेरा पॉट का साइज़ काफ़ी अच्छा है, तो इसके हिसाब से मैंने इसके अंदर 200 ग्राम के लगभग जो है गोबर की खाद दी है। ये देखिए, ये मैंने दिया है इसको एक से डेढ़ चम्मच सिंगल सुपर फॉस्फेट, क्योंकि जो ताकि इसकी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी जो है इसके अंदर ग्रोथ हो पाए, फ्लावरिंग अच्छी कर पाए इसके अंदर, तो आप ये इसके अंदर ज़रूर दें। साथ ही साथ इसमें फूल जो अब जैसे फूल बनेंगे और इसमें छोटे छोटे बर्ड्स बन रही हैं, वो ड्रॉप ना हो, इसके लिए आप सी वीड का इस्तेमाल करें, बहुत बेस्ट फर्टिलाइजर है। इन और थोड़ी सी आप इसमें नीम खली डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं देनी है, एक से डेढ़ मुट्ठी। इन सबको मिक्सचर करके जो मिट्टी हमने बाहर निकालते हैं, यहाँ पर देखिए जो स्टेम होता है उससे अगर ज़मीन में आपका लगा हुआ है तो एक हाथ की दूरी आप लेकर वहाँ पर गड्ढा करेंगे चारों तरफ और उसमें इस खाद को आप डालेंगे। उसके बाद जो हमने मिट्टी बाहर निकाली थी उसको वापस डाल के अच्छी सी डीप वाटरिंग कर दी है मैंने। उसके बाद का देखिए काफ़ी बेटर रिजल्ट मुझे मिला है। एक चीज़ मैं और भी बताती हूँ, कभी भी देखिए जैसे इसमें यहाँ पर ये लीव्स आ रही हैं, आप नोटिस करेंगे इस प्लांट को। देखिए मैंने भी अपनी लाइफ में कभी आड़ू का पौधा नहीं देखा था। फर्स्ट टाइम जब नर्सरी में मैंने विजिट किया था एक, और वहाँ पर इतनी अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग हो रही थी राजस्थान में, तब मैंने इस पौधे को परचेस किया। और इस तरीके देखिए यहाँ पर इसमें कभी भी फ्रूट नहीं लगेंगे। जो ये आप डाली देख रहे हैं, इसके अंदर देखिए छोटी छोटी अभी यहाँ पर काफ़ी सारी बर्ड्स बनी हुई है, तो यही जो है इनमें फ्लावर्स आते हैं और वहीं पर आप फ्रूट सेट होगा। फ्रेंड सबसे बड़ी बात चीज़, इसे अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप अभी भी लगा सकते हैं, अभी थोड़ी टाइमिंग है, बाद में गर्मी शुरू हो जाएगी। इसे आप पंद्रह फरवरी यानी कि जैसे बसंत का जो सीज़न होता है ना, उसमें इसे आप लगाइए, क्योंकि ग्रोथ पीरियड पर होता है। जब ये पौधा मैंने खरीदा था तो वहाँ पर अक्सर जनरली देते भी इसे जनवरी के एंड में है, क्योंकि उस समय इस पर लीव्स होती ही नहीं है। और उसके बाद इसे आप लगाइए और बहुत अच्छे से इसमें फरवरी के अंदर ही देखिए मेरे इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। तो आप इन पौधों को ज़रूर लगाइए गमले में। आप भी अपना एक छोटा सा देखिए मेरा एक पूरा एक terracegarden है, वो भी मैं शेयर करती हूँ आपके साथ। आप इस पौधे को ज़रूर लगाइए, बेटर टू बेटर इससे रिजल्ट मिलेगा। और मेरी भी बड़ी इच्छा थी कि जब मैंने वहाँ देखा था तो आड़ू के पौधे देखिए, अब जो भी इसके अपडेट होंगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी। देखिए इसमें एक चीज़ और भी है कि जो मैंने भी फर्टिलाइजर इसको दिए थे फरवरी में, उसके बाद हम इसे एक कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी। जब इसमें फ्रूट सेट हो जाएंगे यानी कि मटर के दाने के बराबर सेट हो जाएंगे, तब हम इसे फर्टिलाइज़र देंगे। बार बार ओवर फर्टिलाइज़र की वजह से भी हमारे पौधे ख़राब हो जाते हैं और जो फ्लावरिंग होती है वो ड्रॉप हो जाती है।
और साथ ही साथ इस समय जब आपका पौधा इस फ्लावरिंग स्टेज पर है तो भूल कर भी कोई स्प्रे ना करें, यानी कि स्प्रे हमें पहले ही करने होते हैं, बाद में बिल्कुल नहीं करते हैं। और उसके साथ साथ अपने गार्डन में कोई भी केमिकल का स्प्रे ना करें, ताकि आपके यहाँ जो भी हमारे पॉलिनेटर्स आते हैं वो ना, क्योंकि देखिए जब केमिकल का स्प्रे करते हैं तो नहीं आते, इसलिए थोड़ी थोड़ी चीज़ों का आप ध्यान रखें। मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी कि अगर इस तरीके के एफिड्स के अटैक भी हो रहे हैं तो आप ऐसा क्या करें कि पॉलिनेटर्स को भी कोई नुकसान ना और पौधे भी आपके बचे रहें। तो आड़ू के पौधे पे एक मेरी इन्फॉर्मेशन थी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.